जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडलो लाडलू, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel commando academy physical पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली उन छात्रों के लिए जो आर्मी की तैयारी करते हैं स्पेशली, और जिनको ग्राउंड के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है कि आर्मी के जो ग्राउंड होता है वो किस प्रकार से होता है, उसमें किस प्रकार से आपको रनिंग करनी चाहिए, या अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो किस प्रकार, यानी कहाँ पर आपको तेज और कहाँ पर आप धीरे कदम कर सकते हो, कहाँ पर आपको स्प्रिंट और किस राउंड में किस हिसाब से दौड़ना चाहिए, इसके बारे में ये पूरा का पूरा वीडियो है। लेकिन उससे पहले सबसे ज़्यादा जो जरूरी है वो है कि आपको ग्राउंड के बारे में नॉलेज होना बेहद जरूरी है, क्योंकि अगर आपको ग्राउंड के बारे में नॉलेज नहीं होगा लाडलो तो आप आर्मी की रनिंग फाइट नहीं कर पाओगे। इसलिए ग्राउंड के बारे में आपके लिए जानकारी होना बेहद जरूरी है। चलिए मैं आपको बताता हूँ इसकी कुछ जानकारियां जो ग्राउंड से संबंधित आपको समझ में इतना जरूरी है। 400 मीटर का ट्रैक है। अगर आप army ground में जाते हो तो इसी प्रकार का आपको एक ट्रैक देखने को मिलेगा। देखिए लाडू, यहां से लेकर यहां तक ये जो दूरी है ये 84.39 मीटर है, 84.39 मीटर है। यहां से यहां तक ये दूरी भी 84.39 मीटर है। लगभग इसको आप बोल सकते हो कि 85 मीटर यानी 85 मीटर की ये दूरी है। अब यह है सीधी लंबाई की दूरी कितनी है, 85 मीटर की। अब आप देखेंगे यहां से लेकर ये जो डिस्टेंस बनता है, यहां से लेकर ये जो डिस्टेंस बनता है ये लगभग 115 मीटर का, कितना बनता है, 115 मीटर की ये दूरी बनती है। लाडलो ध्यान रखना, 115 मीटर की ये दूरी बनती है। उसी प्रकार इधर भी 115 मीटर की ये दूरी बनती है। अब आप अगर काउंट करोगे तो 115 प्लस 115 कितने हो गए, 230 प्लस पिचासी प्लस पिचासी, तो ये आपका होता है 400 मीटर का ट्रैक। ठीक है, सबसे ज्यादा जरूरी कितना हो गया, 400 मीटर का ये ट्रैक आपका हो गया। अब अगर आप रनिंग कर रहे हो, देखिए हमेशा जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है army running का वो ऐसी जगह से होता है, यहां से स्टार्ट कराया जाता है इस जगह से। ध्यान रखना, यहां आपने देखे होंगे बैरिकेड लगे रहते हैं अंदर एंट्री के लिए। यहां से आपकी रनिंग स्टार्ट होती है। स्टार्टिंग में आपको पता है कि जितना मैं कॉलम बना रहा हूं उतने ही एक साथ लगभग 300 से 400 बच्चे एक साथ दौड़ने के लिए तैयार होते हैं army ground में। साथ ही एक चीज और बता दूं लाड दो कि हमारे अकेडमी में Kuchaman City Rajsthan में अभी स्पेशली PHYSICAL बेस शुरू हो गए sscgd और आर्मी के लिए। अगर आप करना चाहते हैं तैयारी तो आप हमारे अकेडमी आ सकते हैं। हमारी अकेडमी है Kuchaman City Rajsthan में। इस नंबर पे आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं।
ठीक है लाडलो, देखिए अब तो यहां से जब स्टार्टिंग करते हैं, जितने भी बच्चे जो भी स्टार्ट करते हैं, बहुत सारे बच्चे यहां से गलती कर देते हैं कि वो स्प्रिंट नहीं मारते हैं, या बहुत सारे बच्चे यहां से बहुत तेज गति से स्प्रिंट मारते हैं। मैं आपको बता दूं लाडलो कि अगर आप बात करोगे इस लेयर की और इस लेयर की, तो ये लेयर लगभग आप ये सोचिए कि 500 मीटर का स्टार्ट कर देगा। अगर इस लेयर पर जो बच्चा बाहर ही बाहर दौड़ेगा पूरे में, तो वो काफी बड़ा 20 मीटर का डिस्टेंस एक्स्ट्रा दौड़ेगा हर एक राउंड में, तो उसके लिए बहुत नुकसान हो जाएगा। तो यहां से आपकी मर्जी तो चलेगी नहीं कि आप यहीं पे बैठ जाओ, नहीं। अगर आप मान लो इनमें से कोई सी भी जगह, कोशिश करना चाहिए कि हमेशा आप आगे बैठे, लेकिन अगर आप आगे बैठते हैं तो मैं आपको बताऊं, आपको शुरुआत में ही स्प्रिंट मार देना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपने स्प्रिंट नहीं मारा तो पीछे वाले धकेल के आपको गिरा भी सकते हैं और आप फिर आगे हो भी नहीं पाओगे। ठीक है, अगर आप लकीली आगे बैठ गए हैं तो आपको शुरुआत में स्प्रिंट मारना चाहिए कम से कम इस 115 मीटर का जो ये ट्रैक है यहाँ से लेके यहाँ तक, और इसके बाद में आपकी जो नॉर्मल जो रनिंग वे स्पीड है, यानी जिस स्पीड में आप दौड़ना चाहते हो दो राउंड, तो वो उस स्पीड में दौड़ सकते हो यहाँ के बाद में, लेकिन यहाँ से यहाँ तक आपको स्प्रिंट जरूर मारना चाहिए। ठीक है, दूसरी बात, अब आपका अगर नंबर पीछे आ गया है तो आपको सीधे की बजाय थोड़ा तिरछा दौड़ना पड़ेगा, यानी आपको कुछ दूरी इस प्रकार से काटनी पड़ेगी। देखिए अगर आपका मान लीजिए कि इस कॉलम, यहाँ पर ये कॉलम बना है, इसमें मान लीजिए कि आपका यहाँ पीछे की तरफ नंबर आ गया है, यहाँ पर आप कहीं पे हैं, तो आपको इस तरफ की बजाय इस प्रकार दौड़ना चाहिए और यहाँ से ये दूरी कम से कम आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा लेनी पड़ेगी। अगर आप army ground में जाकर चाहते हो कि अगर आप पीछे भी बैठ गए और आपका नंबर आया रनिंग में, तो आपको कुछ दूरी एक्स्ट्रा काटनी पड़ेगी, क्योंकि आपकी जो दूरी रहेगी वो इस प्रकार, क्योंकि आप अगर सीधा दौड़ना चाहोगे तो 300-400 की भीड़ को काटने में आपकी इतना क्षमता खत्म हो जाएगी कि जितनी आप अगर बाहर से आओगे तो उतनी क्षमता नहीं लगेगी। ये दौड़ने का सही तरीका होता है, चाहे आप आर्मी की कोई सी भी भर्ती में जाते हो लाड लो, इसी प्रकार का ग्राउंड मिलेगा। अब इसके अलावा अगर आप आगे हो, दूसरी बात कि आप इसके बाद में अपनी नॉर्मल जो रनिंग जिसमें आप तैयारी करते हैं उस रनिंग में एक चक्कर काटिए और धीरे धीरे एक राउंड जब आपका खत्म हो उसके बाद में आप दूसरे को क्रॉसिंग करना शुरू कर दीजिए। जितना हो सके दूसरे अपने अगले को धीरे one by one by cross करते जाइए। तीसरे राउंड के बाद या तीसरे राउंड जब स्टार्ट होता है उससे आपको ये फिक्स कर लेना है कि आपको कोई क्रॉस ना कर पाए, वह गति ले लेनी है कि जिसमें से आपको कोई भी बंदा तीसरे राउंड के बाद में क्रॉस नहीं कर पाए, इतनी गति आपको पकड़ लेनी है कि आपके आगे कोई भी बंदा नहीं जा पाए। ठीक है, अगर कोई बहुत तेज भाग रहा है तो वो आगे जाके फंस जाएगा, लेकिन नॉर्मल गति वाला बंदा आपके आगे नहीं जाना चाहिए। और जैसे यहां से चौथा राउंड स्टार्ट होता है, इस आर्क में वापस आपको एक स्पीड स्प्रिंट मारना चाहिए और यहां से लेकर यहां पर ये पिचासी मीटर की दूरी है, इसमें अगर आप थोड़े से पैर लूज भी करते हो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अंतिम राउंड में यहां से लेकर वापस ये 115 मीटर प्लस तीस चालीस मीटर का ये स्टेप होता है, लगभग 200 मीटर के आसपास की ये दूरी आपको फुल स्प्रिंट के साथ मारनी चाहिए, तभी आप जाकर ऐसे ऐसी आर्मी सॉरी आर्मी का PHYSICAL निकाल पाओगे, आर्मी की रनिंग निकाल पाओगे। अगर इससे कम दौड़ोगे या इस प्रकार से नहीं दौड़ोगे तो आपको बहुत ही मुश्किल हो जाएगा लाड। जय हिंद, जय भारत।